Future value का टॉपिक चला हुआ है हमारा। Future value of money future value of cash flow कैसे कैलकुलेट करना है। तो इसमें हम कर चुके हैं, जिसमें हमने जो है वो इनिशियली एक इन्वेस्टमेंट की थी और उसको जो है वो किन्हीं सालों के लिए, तीन साल, पाँच साल के लिए इन्वेस्ट किया था तो उसकी हम वैल्यू निकाली थी हमने, चाहे वो विदाउट कंपाउंडिंग थी या विद कंपाउंडिंग आज हमने करना है future value of a series of uneven payments कि अगर जो है हमने जो है वो मल्टीपल टाइम्स जो है वो इन्वेस्टमेंट करनी है तो उस इन्वेस्टमेंट की हमने जो है वो Future Value कैसे कैलकुलेट करनी है, और वो जो हमने इन्वेस्टमेंट करनी है वो भी अनइवन है अलग अलग अमाउंट जो है वो हमने इन्वेस्ट की हुई है, तब हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो इसके लिए क्या है कि future value for n after n number of periods तो उसको कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला है आपका that is equal to C one यानी कि फ़र्स्ट पीरियड में आपने जो है वो इनिशियली कितनी इन्वेस्टमेंट की है into raise to power one plus r raise to power n और पावर इसकी होगी n minus one n minus one years के लिए वो पैसा आपका इन्वेस्ट रहेगा। जो आपके पास C one C two C three up to C n are the cash flows after periods one two three and n respectively कि ये जो आपकी इन्वेस्टमेंट है, ये इन्वेस्टमेंट जो है क्या हुआ है कि हमने C one C two C three C n जो है वो number of years n number of years तक के लिए इन्वेस्टमेंट की है C one C two C n minus one C n तो ये हमने इन्वेस्टमेंट की हुई है और इसके लिए हमने Future Value कैलकुलेट करनी है। तो अगर हमने ये क्या है कि at the end of the period कि सी वन का मतलब है कि at the end of the first year कि आपने at the end of the first year investment की है, मान लो पाँच साल आपका जो है वो आपने इन्वेस्टमेंट करनी है पाँच साल के लिए इन्वेस्टमेंट की है तो first year second year third year के एंड में fourth year and fifth year. तो जो फ़र्स्ट ईयर की जो इन्वेस्टमेंट है आपने उसके एंड में की है, यानी कि अब उसको इन्वेस्टमेंट को इन्वेस्टमेंट रहने के लिए मतलब जो रिटर्न आपको मिलेगी वो सिर्फ़ चार साल मिलेगी, यानी कि एन माइनस वन। जो सेकंड ईयर में करेंगे उसमें उसकी उसके ऊपर आपको तीन साल रिटर्न मिलेगी, एन माइनस टू यानी कि five minus two three years के लिए रिटर्न मिलने हैं। ऐसे ही जो है वो आप उसको कैलकुलेट करेंगे, एन माइनस वन यानी कि फोर ईयर्स के लिए मिलनी है, तो लास्ट वाली रिटर्न इसमें जब आप इसकी फाइव माइनस फोर करेंगे इसकी पावर तो that is equal to one, तो इसकी पावर जो है वो वन that mean same आएगी, इसलिए वन लिखा नहीं गया इसमें। और लास्ट में जो आपकी जो लास्ट फिफ्थ ईयर के एंड में इन्वेस्टमेंट होनी है उसके ऊपर आपको कुछ इंटरेस्ट कोई इनकम नहीं मिलेगी, इसलिए इसका हमने इंटू वन प्लस are नहीं किया है, क्योंकि ये आपकी at the end fifth year जब आपको उसमें आपको कोई रिटर्न नहीं मिलने वाली है। तो ये फॉर्मूला हो गया आपका C one into one plus r raise to power n minus one plus C two raise to into one plus r raise to power n minus two. तो फॉर्मूला लगभग वही है जो हमने पहले किया था। पहले वाले फॉर्मूले में जो स्टार्टिंग में क्या था कि इक्वल पे वन टाइम इन्वेस्टमेंट थी, यानी कि आपने इन्वेस्टमेंट की, Present Value आ गई, उसको one plus r raise to power n किया था। तो यहाँ पर क्या है कि मल्टीपल टाइम्स के लिए हम उसको इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो हम उसको जो है वो जितने भी पीरियड्स के लिए की गई है, जब उसके एंड में किया जा रहा है तो एक साल की इन्वेस्टमेंट जो है वो कम हो जाती है। तो उसको one minus one minus two जितने भी टाइम के बाद किया जा रहा है, उतना जो है हमने उसके number of total number of periods में से उसको माइनस कर देना है। तो फॉर्मूला थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा बट इसको हम with the help of example करेंगे तो शायद थोड़ा सा आसान लगेगा। तो हमने क्या करना है calculate the total future value for the following cash flows at ten percent rate of interest की रेट ऑफ़ इंटरेस्ट जो है वो टेन परसेंट है और उस पर जो है आपको Future Value कैलकुलेट करनी है Cash Flows की। तो सी वन यानी कि एट द एंड ये लिख दिया इसमें कि at the end of first year उसको सी वन कह रहे हैं at the end of second year उसको सी टू कह रहे हैं at the end of third year उसको सी थ्री कह रहे हैं। तो फ़र्स्ट ईयर के एंड में वन थाउज़ेंड किए हैं सेकंड ईयर के एंड में आपने जो है वो टू थाउज़ेंड किए हैं थर्ड ईयर के एंड में आपने थ्री थाउज़ेंड रुपीज़ इन्वेस्ट किए हैं तो आपको इसकी Future Value निकालने के लिए कहा गया। तो ये हमारा फॉर्मूला है जिसके बारे में हमने बताया था आपको। तो Future Value निकालनी है तो ये आपकी पहले वाला आ गया ना सी वन तो कितने इन्वेस्टमेंट किया आपने at the end of the first year one thousand की है। Plus into one plus R R कितना है? टेन परसेंट टेन परसेंट को हम डेसिमल पॉइंट्स में लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो हो गया। और यहाँ पर पावर कितनी आएगी? फ़र्स्ट ईयर के एंड में है, यानी कि थ्री माइनस वन तीन साल के लिए आपने इन्वेस्टमेंट की ना सी वन टू थ्री तीन साल आपके पास आ गया तो तीन साल इन्वेस्टमेंट करनी है। तो तीन साल इन्वेस्टमेंट की तो पहले साल के एंड में की तो यानी कि N minus one three minus one two हो गया। ये सेकंड ईयर के एंड में है तो सेकंड ईयर के एंड में आपने कितना किया? सेकंड ईयर के एंड में C two is equal to rupees two thousand two thousand हमने लिख दिया इंटू वन प्लस आर और raise to power one one कैसे आया? थ्री इयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट किया है at the end of second year की है तो three minus two second year के एंड में किया ना तो एन हमारे पास तीन है तो three minus two is equal to one तीन में से एक माइनस कर दिया आपके पास तीन में से दो माइनस कर दिया आपके पास आ गया एक plus three thousand plus three thousand ये जो आपका लास्ट एंड वाला जो इन्वेस्टमेंट है, उस इन्वेस्टमेंट के आपको ऊपर, उसके ऊपर आपको कोई रिटर्न नहीं मिलनी। लास्ट में आपने किया और लास्ट में आप जो है उसको इन्वेस्टमेंट की वैल्यू निकालना चाह रहे हैं। तो तीन साल के बाद अगर जो है वो at the end of the third year अगर आप तीन हज़ार तीन हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उस तीन हज़ार रुपये आपको उस टाइम पे कोई रिटर्न नहीं मिलेगी। जब आपकी इन्वेस्टमेंट रहेगी कुछ समय के लिए, तब आपको रिटर्न मिलती है। तो ये इन्वेस्टमेंट हमारी जो है वो एक साल के बाद हुई है तो दो साल के लिए इसके ऊपर आपको इंटरेस्ट मिलना है। ये वाली इन्वेस्टमेंट जो है वो दो साल के बाद हुई है, यानी कि इस ऊपर सिर्फ़ एक साल बचता है, उसके लिए एक साल का इंटरेस्ट मिलना है और इसके ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलना है। और जब इसको आप कैलकुलेट कर लेंगे one point one plus zero point one zero के रेज टू पावर टू इसको जो है इसका आंसर आपके पास वन पॉइंट टू वन इसको सॉल्व करेंगे वन पॉइंट वन तो पहले हमने जो है वो पहले पावर ब्रैकेट को सॉल्व करना है ब्रैकेट को सॉल्व किया, ये आ गया आंसर इस वाले ब्रैकेट को सॉल्व किया, ये आंसर आ गया। और उसके बाद क्या करना है, हमने मल्टीप्लाई करना है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया, इतना आ गया one thousand into one point two one twelve hundred ten आ गया two thousand into one point one zero two thousand two hundred आ गया। और थ्री थाउज़ेंड को आप वैसे लिखेंगे, फिर इसका टोटल होगा। यानी कि पहले आप ब्रैकेट्स ओपन करेंगे, ब्रैकेट्स ओपन करने के बाद उसकी मल्टीप्लिकेशन होगी, फिर उसकी जो है वो ऐड करेंगे, तब आपके पास उसकी वैल्यू आ जाएगी। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है बट अगर हम इसको समझने की कोशिश करेंगे तो आ सकता है हमें आसानी से समझ। इसमें क्या है कि C one C two C three C N इसका मतलब है Cash Flows कितने समय के बाद किए गए हैं, वो आपको बता दिया कि N one two three four five N number of years के लिए वो इन्वेस्टमेंट की जाती है। तो सी वन का मतलब at the end of the first year at the end of the second year at the end of the एनथ ईयर जो भी आपका एन रहेगा। और जब हमने यहाँ पे निकालना है तो जितने समय के लिए इन्वेस्टमेंट है, उसमें से एक माइनस करना है फ़र्स्ट ईयर के एंड में सेकंड ईयर के एंड में दो माइनस करने हैं। तो इस तरह से कॉन्टिन्यूटी में आप चलते रहेंगे। लास्ट ईयर में आपके जो है वो इन्वेस्टमेंट के ऊपर कोई भी रिटर्न नहीं मिलेगी। तो आप इसको जो है वो इस फॉर्मूले के थ्रू कैलकुलेट कर सकते हैं Future Value को। और इसी Future Value को अगर हमने जो है वो with the help of table जैसे हमने पहले भी किया था कंपाउंडिंग फैक्टर के लिए तो इसको अगर टेबल के थ्रू करना है तो कैसे करना है? टेबल के थ्रू करने के लिए वही सेम टेबल है हमारे पास जो है इसमें कि आपकी नंबर ऑफ़ पीरियड्स कितने हैं और परसेंटेज क्या है। तो किस परसेंटेज पे हमने टेन परसेंट के लिए इन्वेस्टमेंट की हुई है तो हमें ये वाला कॉलम देखना है। वो इन्वेस्टमेंट जो है वो first period second period third period कितने टाइम तक वो पैसा इन्वेस्ट रहेगा, वो यहाँ से हमने उसको चेक कर लेना है। तो ये वाला टेबल हमारे पास आ गया है। इसमें हमने at the end of the first year one thousand invest किए at the second of end of second year ये लिखा हुआ है at the end of this year cash flow कितना है नंबर ऑफ़ कंपाउंडिंग ईयर्स कितने साल के लिए इसकी कंपाउंडिंग होनी है कंपाउंडिंग फैक्टर क्या है, और ये इसकी Future Value आ जाएगी। तो at the end of the first year thousand rupees invest किए हैं। अब आपने एक साल के एंड में किया है तो अब कितने साल वो पैसा इन्वेस्ट रहेगा? दो साल पैसा वो इन्वेस्ट रहेगा। फिर सेकंड ईयर के एंड में आपने कितने किए टू थाउज़ेंड रुपीज़ किए थे तो सेकंड ईयर के एंड में आपने इन्वेस्ट किए तो सिर्फ़ वो थर्ड ईयर के लिए, यानी कि एक साल के लिए वो पैसा आपका इन्वेस्ट रहेगा। और थर्ड ईयर के एंड में किए तो उसकी जो है वो कोई भी कंपाउंडिंग नहीं होनी, क्योंकि at the end of the third year वो आपकी इन्वेस्टमेंट लास्ट है, उसके ऊपर कोई रिटर्न नहीं मिलेगी, क्योंकि हम at the end of third year वो उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं। तो ये इसके कंपाउंडिंग पीरियड्स टू आगे, इसके वन आगे, इसके ज़ीरो आगे। तो वन थाउज़ेंड इसकी वैल्यू है टू थाउज़ेंड थ्री थाउज़ेंड अब कंपाउंडिंग फैक्टर निकालना है। कंपाउंडिंग फैक्टर कैसे कैलकुलेट करना है? आपका एक तो ध्यान होना चाहिए रेट ऑफ़ इंटरेस्ट पे। रेट ऑफ़ इंटरेस्ट हमें पहले से ही पता है, वो है टेन परसेंट। अब देखना है कि कितने पीरियड्स के लिए उसकी कंपाउंडिंग होनी है। तो उसकी कंपाउंडिंग होनी है टू इयर्स के लिए। वन थाउज़ेंड की कंपाउंडिंग होनी है टू इयर्स के लिए। तो हम टू इयर्स पे जाएँगे। टू इयर्स पर जो वैल्यू है टेन परसेंट के अंदर हमारे पास है वन पॉइंट टू वन ज़ीरो हमने लिख दिया वन पॉइंट टू वन और सेकंड फिर हमारे पास इसमें जो कंपाउंडिंग होनी है, ये है टू थाउज़ेंड रुपीज़ की वन ईयर के लिए। तो वन ईयर के पीरियड में हम जाते हैं, यहाँ पर हमें टेन परसेंट के नीचे जो वैल्यू मिलती है that is one point one one zero zero तो हमने यहाँ पे लिख दिया वन पॉइंट वन ज़ीरो और थर्ड जो है, इसमें ज़ीरो है तो इसको हमने ज़ीरो नहीं कर देना। जब कंपाउंडिंग पीरियड ज़ीरो है तो इसका मतलब कि वो सेम रहेगा। तो that means कि one rupee will remain one rupee तो यहाँ पे कंपाउंडिंग फैक्टर जो है, आप उसको वन लिखेंगे। अब इसको और इस कंपाउंडिंग फैक्टर को आपने मल्टीप्लाई करना है। कैश फ्लो को कंपाउंडिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई किया one thousand into one point two one ये आपके पास आ गया one thousand two hundred ten two thousand को आपने वन पॉइंट वन से मल्टीप्लाई किया two thousand two hundred three thousand को आपने वन से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया आपके पास थ्री थाउज़ेंड इसका आपने टोटल किया, ये आ गया आपके पास six thousand four hundred that is the total value at the end of the third year आना था यहाँ पे फिफ्थ ईयर लिखा गया गलती से। This is third year कि आपकी जो है वो वैल्यू थर्ड ईयर के एंड में जो है वो six thousand four hundred ten हो जाएगी। तो ये थर्ड ईयर के एंड में उसकी वैल्यू हम निकाल रहे हैं सिक्स थाउज़ेंड फोर हंड्रेड टेन फिर।